हेलो थ्री फैमिली, तो कैसे हो आप सभी लोग? आई होप कि आप सभी लोग शानदार होंगे और आप सभी लोग को बढ़िया होना भी चाहिए। तो फटाक से लाइक से सब्सक्राइब कर दो। चैनल पे सब्सक्राइब का बटन दिख रहा है तो दबा दे भाई, दिख इसीलिए रहा है ताकि तू दबाए। मैं मान के चलता हूँ मोस्ट ऑफ लोगों ने सब्सक्राइब करके रखा होगा, जिन लोगों ने नहीं किया है किस टाइम का वेट कर रहे हो यार? कल करो सो आज करो, आज करो सो अब, पल में प्रलय होता है भाई, करेगा कब? क्या पता सब्सक्राइब से पहले यमराज का भैंसा तुझे ढूंढ ले, तो भाई कर दे चैनल सब्सक्राइब, एटलीस्ट नंबर तो दिखेगा तेरा। देन लाइक और comment तो तुम लोग कर ही देते हो कुछ भी उलझुलूल। तो आते हैं पिछले एपिसोड पे जो कि काफ़ी खतरनाक था, जहां हमने देखा हुआ होता है कि जियोयान की तो लंका लग चुकी है, तो जन तो अब टॉपिक से बाहर है। एम्परर तियान जेंग वो इन सभी लोगों के ऊपर भंड नाराज होता है क्योंकि उन्होंने जो यूली के ऊपर अटैक किया था। भाई देखो यार, लड़की हर किसी की वीकनेस है भाई और स्ट्रेंथ भी है, उसे कोई टच कर दे तो फिर पारा हाई हो जाता है। एम्परर तियान जेंग का भी वही था, वो तो पिछले जन्म से वाइफ थी और ये सालों ने पिछले जन्म में भी मारा था और इस जन्म में भी मारने की कोशिश कर रहे थे। एम्परर तियान जेंग इनकी बिना झुकाए मार लेता है, भाले घुसेड़ घुसेड़ के, ऐसा कोई छेद नहीं छोड़ा जहां पे एम्परर तियान जेंग ने भाला नहीं घुसेड़ा। जिसके बाद हम देखते हैं कि इनकी बॉडी का कीमा हो चुका होता है, लेकिन ये साले कीमे से वापस बॉडी क्रिएट कर रहे थे। जो देख एम्परर तियान जेंग इनके दिल को चीरने की कोशिश करते हैं, लेकिन दिल चीर ही नहीं पा रहे होते। यह पत्थर दिल इंसान थे जिसे चीरना मुश्किल था। जो देखकर एम्परर तियान जेंग टेंशन में आ जाते कि अब क्या किया जाए, क्योंकि जब तक इनका हार्ट डिस्ट्रॉय नहीं होगा तब तक ये ठीक नहीं, मरेंगे नहीं। इसीलिए एम्परर तियान जेंग तरीके सोच रहे होते कि तभी डॉग आई आते हुए कहता क्या हुआ मेरे आका को, किसने कर दी आका की माँ का साकी नाका। लेकिन एम्परर तियान जेंग कहते हुए डॉग आई तुम्हें इन्हें रोकना होगा, इन्होंने तुम्हारे आका का यह हाल किया है, तुम्हें इनके ऊपर फॉर्मेशन बनानी चाहिए। जो डोर देखकर डॉग आई तुरंत ही एक फॉर्मेशन क्रिएट करता है और एम्परर तियान जेंग से बकवास करने लगता है, लेकिन एम्परर तियान जेंग इसे डांट देते, जो देखकर कहते ओए जूनियर है तू, इज्जत दे। देन हम देखते हैं कि डॉग आई की फॉर्मेशन के अंदर ये बंदे लोग जो होते हैं उनका हाँ बॉडी का जो हीलिंग था वो स्लो हो गया था, लेकिन तभी ये बंदे कहते हैं एम्परर तियान जेंग तुम हमें यहाँ चाह कर भी नहीं फंसा सकते और उसे इस दुनिया में अब कोई भी नहीं बचा सकता, नहीं उसकी बॉडी में सोल है, वो मर चुका है, तो उसके लिए अपनी ज़िंदगी बर्बाद मत करो। लेकिन कुछ नहीं, वो अपने हार्ट से अचानक या जो लाइट अपेयर करते हैं, एम्परर तियान जेंग उनकी बॉडी को तोड़ देते हैं और ये फिर अपनी बॉडी को क्रिएट करते हैं और एम्परर तियान जेंग फिर तोड़ देते हैं, तो इनको अब गुस्सा आ गया होता है। लेकिन एपिसोड मैंने वही एंड किया था, तो ये एपिसोड स्टार्ट होता है जस्ट वहीं से। तो आओ देखते हैं कि क्या इस, इस एपिसोड के अंदर इनकी तोड़ फोड़ खत्म होगी।
तो इस एपिसोड की स्टार्टिंग में सीन हमें दिखाया जाता है जियो यान का। उसी टाइम पे जो यान जो कि एक कैयोस प्लेस में होता है, वो उस पिलर के पास पहुंचने के बाद पूरी तरीके से कैयोस को चीरते हुए बिना किसी तरीके से एक डिवाइन सोल बन चुका होता है। हालांकि उस ब्लैक शैडो ने कंफर्म नहीं किया था कि जोयान है क्या, लेकिन इसने जोयान को डिस्ट्रॉय भी नहीं किया था, जिसके बाद उसे एक कैओस फोर्स द्वारा दूसरे पार्ट पे खींच लिया गया था, जो कि एक ऐसी जगह थी जो पहले जैसी ही थी। लेकिन इस जगह पर ना तो वो बड़ा सा पिलर होता और ना ही वो बड़ी सी ब्लैक शैडो। जहां तक जॉन ने देखा होता है केवल एक गोलाकार फ्लोर होता है जिस पर नाइन स्टोन के पिलर होते हैं और स्टोन फ्लोर होते हैं। पहली नज़र पे देखने पर यह लग रहा होता कि ये सभी एज योर फिगर लगभग एक जैसी है, लेकिन अगर आप ध्यान से देखें तो आप वास्तव में देख सकते थे कि हर कोई के पास अपने अलग अलग हैरानगी और सरप्राइज होते हैं। जॉन के चारों ओर देखने के बाद वो अपने पैरों के तलवों को देखने के लिए से नीचे करता है और पाता है कि उसके पैर पत्थर के फ्लोर के मंच पर थे, जैसे कि वो उनमें से एक बन गया हो। जिसके बाद आवाज आती है आखिरी वाले को भी इकट्ठा कर लिया गया है। क्या आप सभी मिले हैं? साथ ही आपसे आपका यहाँ पे कोड नेम नाइन है, मेरा कोड नेम वन है। जब जॉन अजीब तरीके से इधर उधर देख रहा होता है तो सेंटर में एक ऊंची एजोर फिगर जॉन की तरफ देखते हुए धीरे से बोलती है। साथ ही ऐसा लग रहा था वो जॉन की बातें समझ सकती थी और जॉन उसकी। तभी जॉन कहता है नाइन। इस टाइम पे जॉन जो कुछ भी फील कर रहा होता है वो काफी ज्यादा हैरत अंगेज होता है। साथ ही जॉन को काफी मिस्टीरियस और अजीब लग रहा होता है और पावरलेस महसूस करा रहा होता है। उसे नहीं पता था कि अब जो कुछ भी वो देख रहा था वो क्या था, ये जगह कहाँ पर थी। लेकिन जितना वो इस जगह को देख रहा होता उतना ही वो कंफ्यूज हो रहा होता है कि उसे इस किस गिरोह ने खरीद लिया, किस गिरोह ने खींच लिया और यह कौन सा कोड नेम है। हालांकि ये नाम सिर्फ जोयान को पता लगा था, लगता है इस जगह पर लोगों के ऐसे ही नाम थे। जिसके बाद जॉन कहता मुझे इसके बारे में बताओ। आई I mean mean, वो बंदा जॉन से कहता मुझे इसके बारे में बताओ, तुम कहाँ से हो? बेशक तुम्हारे पास चुप रहने का भी अधिकार है, लेकिन तुम बहुत अधिक रेजिस्टेंस क्रिएट नहीं कर सकते। हम बिना किसी मतभेद के एक साथ यहाँ पर आए हैं और हम फ्री होकर एक दूसरे से बातचीत कर सकते हैं। हालांकि आप चाहें तो आप चुप रहना चाहते हैं तो आप चुप रह सकते हैं, कोई ज़रूरी नहीं कि आपको बात करनी ही है। और वो फिगर जब जॉन से बात कर रही होती तो अगल बगल की कोई भी फिगर बीच में कुछ भी नहीं बोलती। जॉन को नहीं पता था कि उसके सामने जो हो रहा है वो सच है या नहीं, लेकिन ये सब जॉन को एक एल्यूजन की तरह लग रहा था। लेकिन जॉन को हमेशा से एहसास हो रहा था कि ये कोई एल्यूजन नहीं है और इस सिचुएशन में जॉन लापरवाही से बात नहीं कर सकता था, क्योंकि उसके आसपास की जो एजोर फिगर है वो उन्हें नहीं जानता। और यह देखकर कि जॉन ने अब तक कुछ नहीं बोला, ई जो होता है वो कुछ नहीं कहता, लेकिन उसके बगल में एक फिगर बोलती है, चूंकि आप बात नहीं करना चाहते और बात करने के लिए कुछ नहीं है तो फिर मुझे कुछ करना है, इसीलिए मैं पहले यहाँ से निकलूंगी। साथ ही यहाँ पर जहाँ ये खड़े हुए होते हैं एक एक स्टोन टैबलेट लगी हुई होती है जिस पर एक दो तीन चार ऐसे नंबर लिखे हुए होते हैं और जो यहाँ जिस टैबलेट पर खड़ा हुआ होता है उस पर नंबर नाइन लिखा हुआ होता है, और जिससे अंदाजा लगाया जा सकता था कि अभी बोलने वाली फिगर का जो कोड नेम था वो दो था। तभी जब सभी लोग जाने ही वाले होते कि तभी एक बंदा कहता है कि आपको पता है ताइक्सू वर्ल्ड ने सेनेक्सी पर अटैक किया है और ये फोर्थ टैबलेट के ऊपर खड़े हुआ पर्सन ने कहा था। जैसे जॉन ये सुनता है कि उसने क्या कहा, तो अब तो जॉन लापरवाही से बात करने से और ज्यादा डर रहा होता है, लेकिन उसका दिमाग एकदम ठिठक गया होता है क्योंकि उसके द्वारा सुने गए ये वर्ड काफी अजीब लगते थे, क्योंकि कम से कम ये बात तो कंफर्म की जा सकती है कि इस जगह को सेनेक्सी वर्ल्ड नहीं होना चाहिए। तभी एक बंदा कहता है, ताइक्सू ने सेनेक्सी पर अटैक कर दिया, क्या ये उनकी स्ट्रेटजी तय टाइम से कुछ ज़्यादा जल्दी नहीं है? जो जाने वाली होती है वो सेकंड नंबर, वो तुरंत ही कंफ्यूज होकर पूछती है। तभी वो बंदा तुरंत ही कहता है, मैं आपने यही इसके बारे में केवल सुना है, क्या लियो सेनेक्सी वर्ल्ड से नहीं आया? तो क्या हम उससे बैटल के बारे में अच्छी तरीके से समझ को हासिल नहीं कर सकते? हालांकि यहाँ पे सभी के कोड नेम तो अलग-अलग थे, लेकिन जो बॉडी थी वो बिल्कुल एक जैसी होती है, एकदम इम्प्रेशनलेस और एसजीओ बॉडी। तभी लियो नाम का जो बंदा होता है वो तुरंत ही कहता है, नंबर फोर सही कह रहा है, ताइक्सू ने सेनेक्सी पर अटैक कर दिया है और प्रेजेंट टाइम पे सिचुएशन ज़्यादा आशावादी है नहीं। साथ ही लियो नाम का बंदा कुछ भी नहीं छिपा रहा होता और उसे जो चीज़ पता होती है उस चीज़ को वो एकदम कंफर्म कर देता है। साथ ही वो तुरंत ही कहता है कि अगर सही तरीके से कहे तो सेनेक्सी वर्ल्ड काफ़ी बड़ा है और उसके पास काफ़ी सारे रिसोर्सेस और स्ट्रॉन्ग लोग होने चाहिए। जहाँ तक ताइक्सू की बात है वो भी काफ़ी पावरफुल लगता है, लेकिन उनके पास जो मौजूदा ज़्यादातर रिसोर्सेस हैं वो सभी लूट कर इकट्ठा किए गए हैं। इसके अलावा उनकी दुनिया एक खंडहर है और संसाधनों या रिसोर्सेज को बनाए रखने का मतलब ही उनके लिए जिंदा रहना है और उसके लिए उन्हें दूसरी दुनिया के संसाधनों को लूट कर उस पर ही डिपेंड रहना होगा। जो सुनकर नंबर टू तुरंत ही अपना से लाती है। ऐसा लग रहा था जैसे ये भी ताइक्सू के बारे में बहुत कुछ जानते हैं। जॉन ने अब तक एक भी वर्ड नहीं कहा होता, वो किनारे से यह सब कुछ सुन रहा होता है। साथ ही जॉन ने यह भी देखा था कि सिक्स्थ नंबर सेनेक्सी वर्ल्ड से था, इसलिए जॉन चौंक गया होता है। साथ ही बातचीत को देखने पर लग रहा होता है कि ये सभी लोग अलग अलग वर्ल्ड से हैं, लेकिन सिर्फ यहाँ एकत्र होने के बाद वो एकमात्र अपनी इंफॉर्मेशन को एक दूसरे से साझा कर सकते हैं। और इस नॉर्मल से कन्वर्सेशन से हम जान सकते हैं कि ये पहली बार नहीं था कि वो यहाँ पर इकट्ठा हुए थे, यानी कि दूसरे वर्ड्स में ये जगह रियल है। लेकिन हो सकता है कि यहाँ पे केवल आपकी सोल का एक क्लस्टर आता है जो यहाँ पे आकर एक दूसरे के साथ इंफॉर्मेशन को शेयर करता है। लेकिन जॉन का अपना कोई भी अनुमान अभी तक एकदम क्लियर नहीं था कि ये जगह है कहाँ, सच है या गलत है। तभी एक बंदा कहता है, ताइक्सू ने काफी सारे वर्ल्ड्स पर अटैक किया, यहाँ तक कि ग्रेट वर्ल्ड भी हार गया। आइए अब सेनेक्सी को देखते हैं। मैंने सुना है कि सेनेक्सी के पास एक पावरफुल पर्सन है, ऐसा लगता है कि उसे कहा जाता है यो हाइनेस। अगर वो वहाँ पे तो फिर ठीक होना चाहिए, है ना? जैसे ही सी यानी नंबर टू बोलता है, लियो तुरंत ही अपना सेल आता है और कहता है जैसा कि उसने यो हाइनेस के वर्ड को सुना था। तभी जोयान भी जब ये वर्ड सुनता तो एकदम हैरान हो गया होता है, क्योंकि वो इस टाइम पे अपने आसपास किसी की भी नज़र को नहीं देख पा रहा था। उसे नहीं पता कि उसे कौन देख रहा है, लेकिन जॉन चारों ओर देखता है। हालांकि क्योंकि यहाँ पे जोयान और ये सभी एक जैसी फिगर हैं, इसीलिए किसी भी समस्या के बारे में सोचने की कोई जरूरत नहीं थी। यहाँ पे ये सभी लोग एक ही थे, ना ही किसी के चेहरे पे कोई इंप्रेशन दिख रहा था, तो आप हैरान है या शौक, इससे भी कोई फर्क नहीं पड़ता था। हालांकि जॉन को नहीं पता था कि नंबर टू उसे देख रहा है या नहीं, लेकिन जॉन फिर भी सावधानी से अपना सिर नीचे कर लेता है। जैसे जैसे बातचीत आगे बढ़ रही होती, जो यान को लगा कि चीज़ें और ज़्यादा गलत होती जा रही हैं।
जॉन तुरंत ही कहता है, वे कौन है? क्या वे मेरे जैसे ही हैं? क्या वे वास्तव में एक दूसरे को देख सकते हैं? आखिरकार वो एज्योर फिगर की तरह क्यों दिखते हैं? या उनकी बहुत सारी एज्योर फिगर्स सभी ऐसे आंकड़े क्यों हैं? जॉन को ऐसा लगा होता है जैसे बहुत बड़े सीक्रेट के अंदर उसे फेंक दिया गया हो और वो एक आउटर पर्सन है जो इसके बारे में कुछ भी नहीं जानता। वो केवल आसपास की इंफॉर्मेशन को गैदर करने के लिए बातचीत का सहारा ले सकता था और इसी से इंफॉर्मेशन गैदर कर सकता था। दूसरा भी जो जियान को यहाँ खींच कर लाया था तो इसकी बेहद पॉसिबिलिटी थी कि उसे जियान की आइडेंटिटी पता चल जाएगी। लेकिन जब सी और ल्यू बात कर रहे थे तो ये चुप रहा था। साथ ही उसने जो यान के बारे में भी कुछ नहीं कहा। उसने केवल इतना ही कहा था कि आप चुप रहना और कुछ भी ना कहना भी चूज कर सकते हैं। तभी ल्यू कहता है, योहानस कई साल पहले ही मर चुके हैं और अगर योहानस सेनेक्सी में नहीं गिरे होते तो ताइक्सू कभी भी सेनेक्सी पर अटैक करने की हिम्मत नहीं करता। और ग्रेट वर्ल्ड के हारने का कारण यह था कि ग्रेट वर्ल्ड के अंदर जो ओरिजिन गॉड थे वो बेहद ईगोइस्टिक थे, जिसके कारण उन्हें आउटर और इनर दोनों ही परेशानियों का सामना करना पड़ा था और उन्हें संभलने का मौका नहीं मिला। साथ ही ल्यू की जैसे ही आवाज निकलती तो हर किसी बंदे की आवाज एकदम अलग होती है और एकदम लेजेंडरी। साथ ही इन वॉइस के अंदर अपनी अपनी सबकी फीलिंग्स होती है। और ल्यू के वर्ड्स को देखते हो अगर वो वास्तव में सेनेक्सी से आता है तो उसने हेवन ह्यूमन मेंशन को देखा होगा और उसे हेवन ह्यूमन मेंशन से नहीं होना चाहिए, क्योंकि हेवन ह्यूमन मेंशन के लोग योहानस से नफरत करते हैं। वो चाहते हैं कि योहानस मर जाए और उसका रेनकार्नेशन भी, जबकि ये लोग योहानस की डेथ पर अफसोस मना रहे होते हैं। अगर ये हेवन ह्यूमन मेंशन से होते तो वो कभी भी ऐसा नहीं करते। तभी एक बंदा कहता है, लेकिन मैंने सुना कि योहानस का रेनकार्नेशन पहले से अपेयर हो चुका है और अगर वो वास्तव में योहानस का रेनकार्नेशन है तो ताइक्सू कुछ भी नहीं है। थोड़ी देर के बाद चुप्पी के बाद लियो आगे कहता है, जैसे कि वो जानबूझकर किसी बात पर जोर दे रहा हो, और वो इस बात पर जोर दे रहा था कि योहानस पूरी तरीके से डिस्ट्रॉय नहीं हुए। हालांकि इस बात के काफी ज्यादा सरल लग रहा था, लेकिन वास्तव में इसमें खतरे का भी अंदेशा था, जो दर्शाता है कि लियो के दिल में इस चीज को लेकर ज्यादा भरोसा नहीं है, क्योंकि वो जानता है कि वास्तव में योहानस का रेनकार्नेशन हुआ है और जो यान ओरिजिन में है तो आपको पता होना चाहिए कार कि अभी भी योहानस का जो रेनकार्नेशन है वो बहुत कमजोर है। लेकिन लियो ने ऐसा जानबूझकर कहा था जैसे कि वो यहाँ पे ये शो कर रहा हो कि अभी भी सेनेक्सी को किसी के द्वारा धमकाया नहीं जा सकता, सेनेक्सी अभी भी स्ट्रांग है। जो सुनकर जॉन अचानक ही ल्यू की आइडेंटिटी को लेकर शक में आ जाता है कि अगर ये सच है तो फिर ल्यू कौन है। तभी नंबर सिक्स तुरंत ही कहता है, मुझे उम्मीद नहीं है कि इस बार सेनेक्सी बच सकता है। आई मीन नंबर सिक्स की तरफ देखते हुए कोई कहता है कि मुझे नहीं लगता कि सेनेक्सी इस बार बच सकता है। अगर सेनेक्सी निराशा की उम्मीद में है तो बाकी की दुनियाओं में भी अब यही चीज होने वाली है और कोई भी शांत नहीं रहेगा। हम सच्चाई को झूठ में नहीं बदल सकते। और ये सी होती है जो बोल सी होता है जो बोलता है और माहौल को शांत हो गया होता है एकदम। ऐसा लग रहा होता है जैसे माहौल शांत और डरावना था, लेकिन तभी अचानक ई की आवाज आती है और ये वही था जो कि ये बता रहा था कि जो यान से कोई परिचित नहीं था। ई तुरंत ही जॉन की तरफ देखते हुए कहता है, नंबर नाइन आपने किंग से क्या कहा, क्या आप इसे सबके साथ शेयर कर सकते हैं? जो सुनकर जॉन दंग रह गया होता है कि क्या ये सभी लोग जो यान सहित उसे बड़ी सी बॉडी के सर्वेंट हैं। जिसके बाद जॉन कहता है एम्परर ने कहा कि मुझे जाने दो। और इतनी सी बात के बाद जॉन और चुप हो गया होता है। जो देखकर वो तुरंत ही कहता है, अगर आप तियानजू के क्लोज जाने की हिम्मत करते हैं, यानी उस ड्रैगन के या उस बीस्ट के, तो आप वहाँ पे खो जाएंगे, इसीलिए आपको उसके क्लोज जाने की कोई जरूरत नहीं। साथ ही जैसे इस बंदे ने यह कहा होता वो जॉन के लिए एकदम हैरान होता है। तभी जॉन कहता है, मुझे नहीं पता, बस ये मेरे अंदर एक एहसास था और मैं उस तरफ चला गया। साथ ही जॉन ने जो कहा था उससे अचानक ही माहौल शांत हो गया होता है। साथ ही ने जो यान पर थोड़ा थोड़ा शक होता है, लेकिन यहाँ के नौ लोग एक दूसरे की आइडेंटिटी नहीं जानते, तो जो यान के आंसर में लोगों को ज्यादा शक नहीं था, क्योंकि आखिरकार जॉन पहली बार यहाँ पे आया था और क्योंकि वो अपनी आइडेंटिटी को नहीं जानता, तो जॉन के लिए यहाँ पे ज्यादा अलर्ट रहना ही जरूरी था, क्योंकि वो यहाँ पे खुद को भी प्रोटेक्ट कर रहा है और सेनेक्सी को भी। साथ ही अभी की बातचीत से यह साबित करने के लिए पर्याप्त था कि जो एजोर फिगर्स ये कोई नॉर्मल फिगर्स नहीं है, बल्कि ये अलग अलग वर्ल्ड से आती हैं और अपने वर्ल्ड के पावरफुल ओरिजिन होने चाहिए, वरना वो इतने ज़्यादा अग्रेसिव नहीं होंगे। तभी तुरंत ही कहता है एक एहसास, क्या आप मुझे इसके बारे में बता सकते हैं कि वो क्या है? जो देखकर जॉन कहता है ये अजीब था, मैं इसे समझा नहीं सकता, लेकिन मैं लगभग राजा द्वारा निगल लिया गया था, मैं अभी थोड़ा सा डरा हुआ हूँ। जॉन यहाँ पे डर का बहाना दे रहा होता और टॉपिक को चेंज कर रहा होता, क्योंकि जॉन नहीं चाहता था कि सच यहाँ पे उजागर हो जाए। अभी भी बहुत कम जानकारी है, इसीलिए आसानी से बोलना सही नहीं होगा। तभी नंबर टू तुरंत ही कहता है ठीक है, मुझे कुछ करना है, इसलिए मैं पहले नंबर जाऊंगा। और इतना कहने के बाद वो जोयान को इग्नोर किए हुए यहाँ से चला जाता है, क्योंकि अब वो और टाइम बर्बाद नहीं करना चाहता था। तभी वन तुरंत ही कहता है ठीक है, और वो टू को नहीं रोकता और एकदम इजीली उसे जाने देता है। जिसके बाद अचानक ही नंबर टू की जो फिगर होती है गायब हो जाती है। दूसरे जोयान जब ये देखता है तो बहुत खुश होता है कि क्या वास्तव में यहाँ से जाया जा सकता है। जिसके बाद नंबर वन तुरंत ही कहता है अगर आप सभी को कुछ कहना है तो कहिए, वरना आप लोग जा सकते हैं। कुछ देर तक किसी को न बोलते हुए देखकर वो लोग जोर से कहते हैं और सभी यह जोर फिगर अचानक ही चुप हो गई होती हैं। साथ ही ऐसा लग रहा होता कि अब यहाँ की जो असेंबली थी वो समाप्त हो चुकी थी। जिसके बाद नंबर वन तुरंत कहता ठीक है, तो बैठक खारिज की जाती है और तुरंत ही नीली फिगर से एक के बाद एक चली गई होती है। थोड़ी देर के बाद यहाँ पे एक चार और जो यान बचा हुआ होता है। ऐसा नहीं था कि वो छोड़ना नहीं चाहता था, लेकिन वो जानता नहीं था कि यहाँ से कैसे जाया जाए। साथ ही तीनों फिगर यहाँ खड़ी हुई होती है, जिसमें सिर्फ चौथी फिगर कभी नहीं गई थी। दूसरी तरफ जो यान नंबर एक से पूछने से पहले नंबर चार के जाने का इंतजार कर रहा होता है, लेकिन नंबर चार ने जाने से इनकार कर दिया होता है। तभी नंबर चार तुरंत ही कहता है नंबर नाइन तुम चले क्यों नहीं जाते, क्या कुछ और है? जो सुनकर जॉन एक पल के लिए हैरान हो गया होता, उसे नहीं पता था कि क्या कहना है, और ये कहना तो और भी इम्पॉसिबल था कि वो ये कहे कि उसे नहीं पता कि कैसे जाना चाहिए। हालांकि इससे उसकी रियल आइडेंटिटी रिवील नहीं होगी, लेकिन वो कुछ टाइम के लिए ई पर भरोसा कर सकता था। जहाँ तक दूसरों की बात है, जॉन को अभी भी सतर्क रहने की जरूरत थी। हालांकि जॉन ने बात नहीं की थी, इसे सी को कुछ भी समझ नहीं आया होता। ऐसा लग रहा होता है कि सी को ई से कुछ कहना है, लेकिन जो यान नहीं गया, इसीलिए वो अभी तक कुछ भी नहीं कह रहा होता। दूसरा जॉन अभी सोच रहा होता है कि सी को कैसे जवाब दिया जाए कि तभी कहता है वो अभी अभी आया है सी, तो आप इसे अभी के लिए टालते क्यों नहीं? अगर आपको कुछ कहना है तो मैं बाद में आपको अकेले यहाँ पे आमंत्रित करूंगा। जो यान के सोचने से पहले ही ई यहाँ पे जोयान की तरफ से जवाब दे देता है, जो देखकर सी तुरंत ही कहता है ठीक है, ये वैसे भी इतना जरूरी नहीं, चलो अगली बार इसके बारे में बात करते हैं।
और सी अफसोस के साथ तुरंत ही कहता है, जिसके बाद वो तुरंत ही कहता है, मैं तुम्हें इस बार जाने दूंगा, लेकिन मैंने तुम पर एक एहसान किया है। और इतना कहकर सी चला गया होता है और जॉन को थोड़ी सी एम्बेरसमेंट महसूस होती है कि ये ऐसे एहसान बोलकर कैसे चला गया। हालांकि सी के बोलने के बाद जॉन थोड़ा सा हैरान होता है, लेकिन जॉन फिर भी चुप होता है। ऐसा लग रहा होता है जैसे वो मिस्टीरियस होने का नाटक कर रहा हो। जो देखकर सी तुरंत ही कहता है, ये वास्तव में बहुत बोरिंग है, अलविदा। ऐसा लग रहा होता है जो यान के इस चुप लहजे से उसे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा होता। जब सी चला गया होता तो अब इस फ्लोर पर केवल जो यान और ई ही बचे हुए होते हैं, जो एक दूसरे के अगेंस्ट खड़े हुए होते हैं, एक सबसे लास्ट में और दूसरा सबसे ऊपर। जिसके बाद जॉन झिझकता है और कुछ भी नहीं बोलता क्योंकि वो नहीं जानता था कि कैसे बोलना चाहिए। क्या उसे सीधे इसे पूछना चाहिए कि यहाँ से कैसे जाना है? क्या ये खुद को रिवील नहीं कर देगा? क्योंकि जॉन कभी भी यहाँ पर नहीं आया था, चाहे वो कहीं भी हो, ये बहुत अचानक आया था। साथ ही वो नंबर नाइन बन गया जो कि यहाँ का नहीं है। साथ ही उनके साथ बातचीत से जॉन को ये महसूस नहीं हुआ कि ये जगह इल्यूजन है। तभी जॉन की तरफ देखते हुए कहता है कि आप डर, डरे हुए हैं, और एकदम आराम से वो पूछता है। तभी जॉन कहता है क्या मैं आपसे पूछने की इजाजत ले सकता हूँ कि आप कौन हैं? जॉन को लग रहा होता है कि यहाँ पे चुप रहने के बजाय बातचीत करना ज्यादा बेहतर होगा। तभी तुरंत ही कहता है हालांकि ये थोड़ा ईगोइस्टिक है, लेकिन क्योंकि आपने ये पूछा है तो आपको पहले मुझे बताना होगा कि आप कौन हैं। थोड़ा रुकने के बाद जोयान को अपने प्रश्न पूछने का पछतावा महसूस हुआ होता है, जैसे कि उसने खुद के चाकू से खुद ही को काट लिया हो। तभी जोयान की तरफ देखते हुए कहता है फ्यूचर में दोबारा ऐसे सवाल ना उठाएं, यहाँ लोग केवल एक दूसरे की सूचनाओं को आदान प्रदान करते हैं, लेकिन पहचान के मुद्दे हमेशा सीक्रेट होते हैं, उन्हें उजागर करने की जरूरत नहीं है। ये बातें काफी सीरियस होती हैं, लेकिन इसमें चेतावनी भी होती है। जिसके बाद वो तुरंत ही कहता है मुझे लगता है कि आप तियानजू पिलर के क्लोज इसलिए पहुंचे क्योंकि आप नहीं जानते थे कि वो जगह एक रिस्ट्रिक्टेड प्लेस है। जो सुनकर जॉन हैरान रह गया होता है और इस बार वो इसे छिपाना जारी नहीं रखता, क्योंकि अगर वो यहाँ से जाना चाहता है तो उसे यहाँ पे जाने का तरीका पूछना ही होगा। उसे ये सब जानना होगा कि वो यहाँ कैसे आया, वो है कौन, ये लोग कौन है, ये कैयोस प्लेस क्या है, वो एम्परर कौन है। लेकिन ये इस बात पर डिपेंड करता है कि ई जॉन को बताने के लिए तैयार है या नहीं। तभी जॉन कहता है हाँ मैं यहाँ पे पहली बार आया हूँ। जॉन की आवाज़ काफ़ी सीरियस होती है क्योंकि अब इसे छिपाने का कोई फायदा नहीं था और अब उसे अपने दिल के सीक्रेट्स का जल्द से जल्द पता लगाना था। तभी तुरंत ही कहता है ठीक है, मैं लंबे टाइम से आपका इंतजार कर रहा था। ऐसा लग रहा होता है ई को कोई भी सरप्राइज फील नहीं हुआ, लेकिन इस जवाब ने जॉन को चौंका दिया होता है। जो देखकर जॉन कहता है क्या तुम मुझे यहाँ लाए हो? जो देखकर ई तुरंत ही कहता है मुझ में ये क्षमता नहीं है। आखिरकार ये कैओस गॉड रीम कोई ऐसी चीज नहीं है जहाँ कोई चाहे तो आ सकता है और जा सकता है। वो स्माइल नहीं कर रहा होता, बल्कि वो जो यान पे हंस रहा होता है, लेकिन शायद वो सोच रहा था कि ये सवाल थोड़ा अजीब था। वो तुरंत ही कहता है आप उनके जैसे ही हैं, हर किसी ने एक जैसा ही सवाल पूछा था। जो देखकर जॉन तुरंत ही कहता है क्या वास्तव में सभी लोग यहाँ पे बेवजह ही आए हैं? सीनियर क्या आप मुझे कुछ बता सकते हैं? जॉन कोई भी कदम नहीं उठाता, लेकिन रिस्पेक्टेडली बात कर रहा होता है। तभी वो तुरंत ही कहता है हमारे बीच केवल इन्फॉर्मेशन को एक दूसरे के साथ शेयर किया जाता है, तो अगर मुझसे आप कुछ पूछना चाहते हैं तो आपको भी मुझे कुछ बताना होगा।
बेशक आप चाहें तो पहले आप इन्फॉर्मेशन बता सकते हैं। जो सुनकर जॉन हेल्पलेस तरीके से स्माइल करता है। जॉन तुरंत ही कहता है ठीक है, अगर सीनियर को फ्यूचर में इसकी ज़रूरत होगी तो मैं अपना सबसे बेस्ट करूंगा और उनके लिए कोई अच्छी इन्फॉर्मेशन निकाल कर लाऊंगा। जो देखकर जी तुरंत ही कहता है ठीक है, ये कैओस गॉड रियलम है, ये किसी दुनिया का पार्ट नहीं है। सटीक तौर पर कहा जाए तो ये प्लेस सभी वर्ल्ड्स के ऊपर है और ये कोई जगह नहीं, इसका कोई भी स्थान या टाइम नहीं है, इसीलिए इसे कैओस प्लेस कहा जाता है। हम कह सकते हैं कि केवल चूज किए गए पर्सन ही यहाँ पे आते हैं और जहाँ तक मुझे पता है केवल वे ही यहाँ आने के लायक हैं जो जानते हैं कि टाइम की पूरी रिवर में उनका जो रोल है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। साथ ही वो ये जो कुछ भी बातें कह रहा होता है काफ़ी ज़्यादा शांति से कह रहा होता है जैसे उसे डर हो इस बात को दोबारा दोहराने का। साथ ही वो यहाँ पे धीरे धीरे बोलने की कोशिश कर रहा होता है। आप कुछ टाइम के बाद इस इंफॉर्मेशन को समझ जाएंगे। अब आप मुझसे पूछ सकते हैं, मैं आपको उत्तर दूंगा और हर एक प्रश्न के लिए आपका मेरा आप पर मेरा एक एहसान है। जैसे ये आगे कहते हैं जॉन के चेहरे पर हल्का सा कड़वाहट होता है, लेकिन ये उसके एजोर चेहरे के नीचे दिखाई नहीं दे रहा था। आखिरकार एहसान के मामले में आप जितना ज़्यादा एहसान अपने ऊपर लेंगे आए आपके लिए उतना ही ज़्यादा नुकसानदायक होगा। इसीलिए जॉन लापरवाही से कुछ भी नहीं पूछ सकता था। उसे केवल प्रेजेंट टाइम की प्रॉब्लम को सॉल्व करने का तरीका ढूंढना था, क्योंकि उसके अकॉर्डिंग वो यहाँ नहीं रहते बल्कि वो सभी लोग अलग अलग वर्ल्ड में रहते हैं और यहाँ इंफॉर्मेशन को गैदर करने के लिए आते हैं। जॉन सबसे पहला क्वेश्चन पूछता है कि मैं वापस कैसे जा सकता हूँ। आखिरकार ये वही सवाल है जो जॉन सबसे ज़्यादा जानना चाहता है, क्योंकि ये लोग जा सकते हैं का मतलब है कि एक रास्ता है। तभी जी तुरंत ही कहते हैं आप यहाँ पे कैसे पूछे पहुँचे। जो सुनकर जॉन याद करता है कि वो तियान जैन की एजो लाइट से टकराया था, पूरी बॉडी ट्रांसपेरेंट कांच जैसी हो गई होती है, फिर उसे कुछ पता नहीं और वो यहाँ आ गया। लेकिन जॉन अब ये बात ई को कैसे समझाए। जॉन तुरंत ही कहता है मेरी बॉडी में कुछ गड़बड़ थी और फिर मैं बेवजह यहाँ पर आ गया। जॉन ने विस्तार से नहीं कहा होता, लेकिन उसने इसे अजीब तरीके से कहा। तभी वो कहता है क्या तुम मर गए। जो देखकर जॉन कहता है शायद मैं मरा नहीं हूँ, लेकिन सिचुएशन काफ़ी ज़रूरी है और मुझे उसे कंफर्म करने के लिए लौटने की ज़रूरत है। जॉन यहाँ हेल्पलेस तरीके से कह रहा होता है क्योंकि उसकी पूरी बॉडी ट्रांसपेरेंट कांच में बदल चुकी थी और ये सोचकर कि वो अभी भी डिस्ट्रॉय नहीं हुई थी। जो देखकर जी जॉन से कहता ठीक है मैं एक बार आपकी मदद करने की कोशिश करूंगा, लेकिन मेरा आप पर एक बहुत बड़ा एहसान होगा। जो देखकर जॉन कहता है क्या ये एहसानों को छोटा और बड़ा एहसान बांटा जाता है, क्योंकि जॉन ने यह कहा था इसका मतलब था कि जो यान काफी कीमती था और इसीलिए वो जॉन पर एहसान करना चाहते थे ताकि फ्यूचर में जो यान उनकी रिक्वेस्ट पर एग्री हो सके और अगर कभी उन्हें जो यान की मदद की जरूरत है तो जो यान आ सके। जिसके बाद वो तुरंत ही कहता है भविष्य में धोखा देने के बारे में बिल्कुल मत सोचना, यहाँ सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ ईमानदारी है और अगर एक बार आप अपना भरोसा तोड़ देते हैं तो रिजल्ट काफ़ी खतरनाक होंगे। जो देख के जॉन तुरंत कहता है सीनियर मैंने ये कभी नहीं कहा कि मैं धोखा देने जा रहा हूँ, आप मुझ पर विश्वास कर सकते हैं। सीनियर हालांकि मेरी क्षमताएं लिमिटेड है, इसीलिए मैं सीनियर से खुद को और ज़्यादा एम्बेरस ना करने के लिए कहूँगा, आई I mean mean, मुझे और ज़्यादा एम्बेरस करने के लिए कहूँगा ना कर बहन के घोड़े, इसलिए मैं सीनियर से मुझे और ज्यादा एम्बेरस ना करने के लिए कहूंगा। जॉन खुद को यहाँ नीचे डाउन टू अर्थ और पोलाइट रखने की कोशिश करता है, क्योंकि जॉन को पता था कि खुद इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने का उसके पास कोई तरीका नहीं। तभी जो ई होता है वो तुरंत ही कहता है चिंता मत करो, मैं जो भी तुमसे मांगूंगा वो तुम्हारी स्ट्रेंथ के भीतर होगा। हालांकि इसकी एक आवश्यकता है कि सभी आने वालों को इसका पालन करना होगा, जब भी उन्हें बुलाया जाएगा उन्हें आना होगा। जैसे इसने सीरियस तरीके से कहा होता है तो जॉन दंग रह गया होता है। ऐसा लग रहा होता है कि जैसे फ्यूचर में ये प्लेस एक जरूरी प्लेस होगा और जब वो फ्यूचर में इस जगह के बारे में और जानेगा तो इस जगह के प्रॉफिट अपने आप में काफी ज्यादा यूजफुल होंगे। तभी तुरंत ही कहता है आप इसके बारे में जानते हैं, आपको ये पता होना चाहिए कि कोई भी चीज इमेजिनेशन से परे या पावरफुल नहीं हो सकती। जो यहाँ पे है वो जो यहाँ आ सकता है वो सभी अपने वर्ल्ड के सबसे मिस्टीरियस और स्ट्रेंथ वाले पावरफुल पर्सन है। जब इन्हें ये कहा होता है तो जॉन भी एम्बेरस होकर स्माइल करता है, क्योंकि उसका मतलब था कि जोयान भी अपने वर्ल्ड में एक प्रीसियस और स्ट्रॉन्ग पोजीशन होल्ड करता होगा। हालांकि जॉन अभी अजीब तरीके से स्माइल कर रहा होता है और चेहरे का रंग उड़ा हुआ होता है, लेकिन लकीली इस जगह पर जोयान के चेहरे के इंप्रेशन किसी को नहीं दिख सकते थे। लेकिन जॉन इस बात से इनकार नहीं करता क्योंकि उसने जो कहा वो सच था। इसके अलावा आठ जो लाइट थी वो अलग अलग वर्ल्ड की पावरफुल पर्सन होने चाहिए, इसीलिए बेशक जॉन को सबसे ज्यादा चिंता इस बात की थी कि लियू जो सेनेक्सी से था उसकी आखिरकार आइडेंटिटी है क्या और क्या वो उसे जानता है। और इस बार जॉन को पहले ही सिचुएशन का पता लगाने की जरूरत थी। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, जॉन को हेवन ह्यूमन मेंशन के खतरे का सामना करना होगा और उसे सॉल्व करना होगा, और जब उसे बाद में आने का मौका मिलेगा तो वो लियू से और भी ज्यादा इंफॉर्मेशन पा सकता है। साथ ही सी को लेकर भी जॉन काफी ज्यादा क्यूरियस था। हालांकि बातें करना जॉन के लिए अभी ज्यादा टाइम नहीं था और सी ज्यादातर काफी ज्यादा भड़काने वाली बातें करता है। साथ ही ये जो जगह थी एकदम एक्सचेंज टाइप की बैठक असेंबली हॉल है, जहाँ कुछ पाना है तो कुछ देना होगा। साथ ही जॉन ने वर्ल्ड ट्री से सीखा था कि जिस भी वर्ल्ड में वो मौजूद हैं वहाँ पे योहानेस की प्रेजेंस काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग लगती है और मोस्ट ऑफ लोग योहानेस के बारे में जानते हैं। साथ ही ये चीज जॉन को और भी मिस्टीरियस बना रही होती है कि यहाँ से उसे काफी सारी चीजें पता चली जिसे वो समझ सकता है। साथ ही जॉन ने हमेशा सोचा था कि यूलान स्टार के जो लोग हैं वो एक पावरफुल ट्राइब है जो बाहरी दुनिया में मौजूद है, लेकिन ऐसा लगता है कि वे वैसा नहीं था जैसा उसने सोचा था। यूलान स्टार के लोग कोई निश्चित ट्राइब नहीं है, ना ही कोई लोग। हालांकि जॉन इस टाइम पे पूरा चेहरा नहीं देख सकता था, लेकिन वो एजोर लाइट देख सकता था जो कि एक एजोर फिगर में उसकी तरफ बदल चुकी है। साथ ही इनमें से कोई भी यूलान स्टार से नहीं है, बल्कि उसके जैसा ही पर्सन है हर कोई। साथ ही यहाँ पे जॉन को यह भी एहसास हुआ था कि उसे यहाँ पे सबसे स्ट्रॉन्ग नहीं माना जा सकता। हालांकि उसने एम्परर इमॉर्टल लेवल को ब्रेक थ्रू कर दिया है, लेकिन वास्तव में अभी भी उससे स्ट्रॉन्ग लोग हैं और उसे स्ट्रॉन्ग बनने के लिए अभी भी एक लॉन्ग पाथ को तय करना है। तभी जॉन कहते हैं तो सीनियर फिर मुझे जाने में मदद करें, क्योंकि सिचुएशन बहुत जरूरी है। अगर मैं थोड़ी और देर करता हूँ तो मैं सचमुच मर सकता हूँ। जॉन हेल्पलेस तरीके से ऐसा कहता है। हालांकि जॉन काफी लॉन्ग टाइम से कैओस गॉड रियलम में था और एम्परर तियानजेंग और जियो यूली जॉन को नहीं पता था कि उनकी क्या हालत थी। साथ ही जॉन को ये जानने का भी तरीका नहीं मिला था कि वास्तव में हो क्या रहा है, लेकिन क्योंकि जॉन अभी ठीक था वो जल्द से जल्द वापस जाना चाहता था। तभी यू तुरंत ही कहता है ठीक है, तुम्हें याद रखना चाहिए मेरा तुम पर एक छोटा एहसान है और एक बड़ा एहसान। जो देखकर जॉन तुरंत ही कहता है ठीक है मैं इसे नोट कर लूंगा, और जॉन बिना किसी कमेंट के एग्री हो गया होता है।
जिसके बोलने के बाद जो यान की ओर लाइट की एक रेज जाती है, जो उसे काफी ज्यादा अजीब सी इंफॉर्मेशन के साथ भर देती है। लेकिन ये जो फीलिंग होती है ये काफी अच्छी नहीं लग रही होती। लेकिन चाहे कुछ भी हो, जब तक जॉन इस जगह को छोड़ सकता था उसे कुछ भी मंजूर था। जिसके बाद जॉन कहता है ये ठीक तो नहीं है, लेकिन कम से कम मैं इस प्लेस को छोड़ तो सकता हूँ। जिसके बाद सीन शिफ्ट होता है और हमें दिखाई देता है एम्परर तियान जैंग, अगर तुमने दोबारा ऐसा किया तो हमें क्रूअल होने के लिए दोष मत देना। और फूजिंग एम्परर तियानजैंग पर नाराज हो रहा होता है और तियानसु अपनी बॉडी को क्रिएट करने की बार बार कोशिश कर रहा होता है और एम्परर तियानजैंग बार बार उसे कीमे के ढेर में बदल रहे होते हैं। केवल वही नीला धड़कता हुआ दिल बच रहा होता है जिसे वो डिस्ट्रॉय नहीं कर सकता था। लेकिन ऐसा लग रहा था कि एम्परर तियानजैंग को इसमें मदद आ रहा है और मजा आ रहा है। तभी एम्परर तियानजैंग कहते क्योंकि आप मुझे इससे बचने का तरीका नहीं बताना चाहते तो मुझे लगता है कि मेरे पास आपके साथ टाइम बर्बाद करने के लिए पर्याप्त टाइम है। मैं बिल्कुल भी जल्दबाजी में नहीं हूँ और मुझे लगता है कि आप लोग भी जल्दबाजी में नहीं होंगे। तभी ये तुरंत ही कहते हैं एम्परर तियानजैंग, मैंने तुमसे कहा कि वो निश्चित तौर पर यहाँ पे मर जाएगा, कोई भी उसे नहीं बचा सकता तब तक जब तक कि वो खुद इसे सॉल्व नहीं कर सकता। लेकिन यह असंभव है, यानी कि वो मर चुका है। ऐसा लग रहा था कि ये कंफर्म था कि जॉन को अब कोई नहीं बचा पाएगा, लेकिन जैसे जैसे टाइम बीतता जा रहा होता है एम्परर तियानजैंग इनकी बॉडियों को फोड़ रहा होता है। ठीक ये कर रहे होते हैं फिर वो फोड़ रहा होता है, लेकिन एम्परर तियानजैंग को भी पता चाहिए कितनी भी टाइम तक चलता रहे, ये लोग कभी भी सच्चाई नहीं बताएंगे। साथ ही यहाँ पे एम्परर तियानजैंग को भी इस बात पे भरोसा नहीं था कि हेवन ह्यूमन मेंशन के पास जॉन को बचाने का कोई रास्ता नहीं। उसने टाइम टाइम पर जो यूली को देखा होता है जो नीले कलर की जॉन को पकड़े हुए बिना किसी हलचल के खड़ी हुई होती है और एम्परर तियानजैंग पर जियो यूली अपना सिर हिलाती है। उसकी भौहें कड़ी होती है और आंखों में टेंशन। वो नहीं जानती थी कि जॉन की मदद कैसे की जाए क्योंकि जॉन की बॉडी पॉइजनस नहीं थी, लेकिन वो जॉन को महसूस नहीं कर पा रहे थे, कोई भी फ्लैक्चुएशन नहीं, जिसने जियो यूली को बेहद टेंशन में ला दिया होता है। यहाँ पे जियो यूली इस बात को लेकर और ज्यादा चिंतित होती कि जब उसकी यूनर माँ को यह पता चलेगा तो उनके दिल में क्या बीतेगी। दूसरा घोस्ट मेंशन आर्क में कई लोग ये सीन देख रहे होते हैं, जैसे कि फियरलेस टीम के भी सभी लोग। उनकी मुट्ठियां कसकर जकड़ी हुई होती है। वो तुरंत ही कहते हैं आखिरकार मास्टर जो यान के साथ क्या हुआ है, उनकी सिचुएशन ज्यादा आशावादी नहीं लग रही। तभी दूसरा पर्सन तुरंत ही कहता है चिंता मत करो, एम्परर तियानजैंग और जियो यूली के साथ मास्टर जियो ठीक हो जाएंगे, उन्हें कुछ नहीं होगा। दूसरा तरफ जो यूनर का जो चेहरा होता है उसमें झुर्रियां पड़ी हुई होती हैं, हाथ कसे हुए होते हैं और वे सभी देख सकते थे कि जॉन की हालत कितनी बुरी थी। जो यूली जॉन को बचाने के हर एक तरीके को खोज रही होती है। तभी जो फूजी होता है वो तुरंत ही कहता है एम्परर तियानजैंग ये इनफाइनाइट है, है ना, लेकिन अगर ये ऐसा है तो मैं तुम्हें इसकी कीमत चुकाने के लिए मजबूर जरूर करूंगा। गुस्से में हो रही लगातार देरी के कारण उन्हें काफी नुकसान झेलना पड़ रहा होता है। उसे पता था कि जॉन मुसीबत में है, लेकिन उसे यह भी पता था कि एशियन गॉड एशियन डिवाइन रियलम यहाँ पे आता ही होगा और अगर एक बार एशियन डिवाइन रियलम आ गया तो इनके लिए बचकर निकल पाना काफी मुश्किल होगा। और फूजिंग का इरादा यहाँ शांत बैठकर मौत का इंतजार करने का बिल्कुल नहीं था, इसीलिए अचानक ही एक शानदार एजियो लाइट के साथ उसका हार्ट फूट पड़ता है और एक पावरफुल लहर निकलती है जिससे एम्परर तियानजैंग सैकड़ों फीट पीछे चले गए होते हैं। दूसरा फिर एजियो लाइट के साथ फूजिंग की टूटी हुई बॉडी 100 टाइम फास्ट स्पीड से ठीक हो गई होती है और इस टाइम पे उसकी आंखों से एज्योर लाइट साइन होती है और वो अपने हाथ में एक एज्योर पिल निकालता है और उसे खा लेता है और उसकी सांसें फट गई होती हैं। जिसके बाद वो तुरंत ही कहता है, एम्परर तियानजेंग, क्योंकि तुम मौत की तलाश कर रहे हो तो मैं तुम्हें आज मार दूंगा। फूजिंग को नहीं पता था कि उसने जो एज्योर पिल ली है वो क्या थी, लेकिन इस टाइम पे फूजिंग की बॉडी से एक एज्योर लाइट साइन होती है, जैसे कि वो अभी अभी आया हो। और ये जियो यूली की पावर ऑफ रेनकार्नेशन की पावर की तरह होती है, जिसमें पावर ऑफ लॉ की पावर शामिल थी। साथ ही इस टाइम पे फूजिंग की जो ऊपरी बॉडी होती है वो एकदम नंगी पुंगी होती है, उसकी आंखों से फीकी लाइट ग्लो हो रही होती है और उसकी बॉडी के चारों तरफ एज्योर मिस्ट। साथ ही उसकी पूरी बॉडी को देखते हुए ऐसा लग रहा था जैसे उसकी पूरी बॉडी पर हल्का सा ट्रांसपेरेंट एज्योर आर्मर अपीयर हो गया हो। जिसके बाद वो तुरंत ही कहता है, मेरे गॉड द्वारा दी गई इस पिल के बाद एम्परर तियानजेंग आज मैं तुम्हें मार दूंगा। इस समय फूजिंग का जो किलिंग इंटेंट होता है वो साथ में आसमान पर होता है और उसके हाथ में एक लॉन्ग स्वॉर्ड होती है, जो देखकर एम्परर तियानजेंग तुरंत ही कहता है, ओह, तो मैं देखना चाहता हूँ कि क्या तुम अभी भी मेरे डिवाइन रियलम से जिंदा बाहर आ सकते हो। और फूजिंग के हाथ की जो स्वॉर्ड होती है अनगिनत स्वॉर्ड में बदल जाती है और तुरंत ही तितर बितर हो गई होती है और इन स्वॉर्ड ने चारों तरफ एक घेरा बना लिया था, जिसके बाद एम्परर तियानजेंग और फूजी की फिगर गायब हो गई होती है और माहौल शांत हो गया होता है। और एम्परर तियानजेंग की रुकावट के बिना तियानसू का ब्लड और मांस एक बार फिर से तेजी से जुड़ गया होता है। ऐसा लग रहा था तियानसू थोड़े टाइम के अंदर अपने आप को ठीक करने में कैपेबल होगा। बाकी के जो आठ स्पिरिट किंग होते हैं उनकी फिजिकल बॉडी भी लगभग क्रिएट हो चुकी होती है और हर कोई लगभग जियो यूली को ही देख रहा होता है जो जुआन को प्रोटेक्ट कर रही होती है। चाहे कुछ भी हो, आज इस बार इनका जो टारगेट था जुआन को पूरी तरीके से खत्म करना था। दूसरा निंग्याओ ने जो कहा उसके अकॉर्डिंग वो जानबूझकर छिपा रहा था हर एक चीज को। ये अंडरवर्ल्ड के लोगों के बजाय योहानस के रेनकार्नेशन से ज्यादा डरते थे। बिना केवल डरते हैं बल्कि वो अपने टारगेट को पूरा करने के लिए हर एक हद तक जाने के लिए भी तैयार थे। और जैसे जैसे एम्परर तियानजेंग देरी करना चाहता था, स्पिरिट किंग भी अपना पेशेंस खोते जा रहे थे। हालांकि उन्होंने पहले ऐसा रिएक्ट किया था जैसे कि उन्हें इस बात की परवाह नहीं और जुआन थोड़ी देर बाद मर जाएगा, लेकिन ऐसा लग रहा था इस सिचुएशन में वो जल्द से जल्द जुआन से छुटकारा पाना चाहते थे। साथ ही डिवाइन गॉड के सीनियर्स भी जानते थे कि इस टाइम पे जो सिचुएशन है वो कितनी जरूरी है और जॉन को पहले की तरह मदद की जरूरत थी, इसलिए उन्होंने जानबूझकर गड़बड़ नहीं की होती। इस समय उनकी आंखों में भी एक पागलपन होता है। ऐसा लग रहा था कि अब वो और इंतजार नहीं कर सकते। दूसरा स्पिरिट किंग भी एकदम नाराज होते हैं, वो भी टाइम बर्बाद नहीं करना चाहते थे। उन्हें पता था फूजिंग और एम्परर तियानजेंग दोनों रुके हुए हैं और ये सबसे अच्छा टाइम होगा, इसलिए तियानजू तुरंत ही एकजुट होकर जो यूली की तरफ दौड़ पड़ते हैं। बेशक उनका टारगेट यूली नहीं बल्कि जो यान था। साथ ही इन लोगों ने मैजिकल पिन तुरंत ही निकल ली होती है और तुरंत ही कहते हैं अगर आप उसे पकड़ नहीं सकते तो उसकी फिजिकल बॉडी को चकनाचूर कर दें, इस हद तक कि कभी भी उसके पास ठीक होने का मौका ही ना हो। जैसे ही तियानसुन सभी स्पिरिट किंग को ये मैसेज भेजता है, नौ के नौ स्पिरिट किंग एक साथ से हिलाते हुए आगे बढ़ गए होते हैं। साथ ही यहाँ पे सभी की बॉडी से एजियो लाइट निकल रही होती है, उनकी आंखें हल्की नीली हो चुकी हुई होती हैं। साथ ही उनकी जो बॉडी अभी तक ठीक नहीं हो पाई थी वो भी एकदम स्पीड के साथ ठीक हो गई होती है और आठ स्पिरिट किंग एकदम स्पीड से ठीक हो चुके होते हैं और तियानसून अपने पैरों के साथ आगे बढ़ता है अपनी लॉन्ग स्लॉट को लेते हुए और एक पल में वो जियो यूली के पास पहुंच गया होता है और बिना कुछ कहे उसने सीधे अटैक कर दिया होता है।
लेकिन डेथ गॉड यहाँ संकोच नहीं करता और सीधा ही अपनी लंबे बॉडी से तियानसून का सामना करता है, जो देखकर तियानसून चिल्लाते हुए कहता है, आउटर वर्ल्ड के मैल, यहाँ से दूर हो जाओ। और उसके हाथ से एक एजोर लाइट बड़े से पाम अटैक में क्रिएट होकर डेथ गॉड की तरफ चली जाती है। और ये जो एजोर पाम होती है इसका सामना करते हुए डेथ गॉड शांति से खड़ा नहीं होता, शांति से खड़ा होता है, लेकिन इस अटैक से निकलने वाली जो फीलिंग होती है काफी मिस्टीरियस होती है। साथ ही तियानसुन डेथ गॉड के ऑरे को महसूस नहीं कर पा रहा था, लेकिन वो काफी हैरान होता है, उसे लग रहा होता है कि उसका पाम अटैक इसे कंट्रोल कर सकता है। साथ ही इस टाइम पे वो पूरे ग्रुप के साथ आगे बढ़ रहा था, इसलिए उसका कॉन्फिडेंस और भी ज्यादा था। हालांकि जब ये बड़ी सी पाम अटैक डेथ गॉड के पास आती है तो वो अपने हाथ की पिकैक्स को आगे की तरफ पटक देता है और जैसे ही दोनों टकराते हैं एक खतरनाक और चारों तरफ फूट पड़ा होता है, जिसके बाद डेथ गॉड की फिगर बिल्कुल भी पीछे नहीं हटती, मानो वर्ल्ड में वो बिल्कुल स्टेबल हो और जमा हुआ हो। जो देखकर तियानसून कहता, माँ की आंख, क्या चीज है ये, ना तो ऑरा महसूस हो रहा नहीं पावर, और मेरे अटैक को वो इतने आसानी से कैसे झेल सकता है। हालांकि ये अजीब नहीं था कि डेथ गॉड ने उसका अटैक झेल लिया, अजीब ये था कि इतनी आसानी से झेल लिया। उसी टाइम पे तियानसुन के पीछे अचानक ही टूटने की आवाजें आती हैं। एट स्पिरिट किंग्स ने भी पिल को निगल लिया होता है और nine eye of divine god के छह सीनियर्स की तरफ ये बढ़ चुके होते हैं। साथ ही इन लोगों के लिए सभी नाइन स्पिरिट किंग से निपटना अभी भी इम्पॉसिबल था, इसीलिए अभी भी कुछ स्पिरिट किंग होंगे जो इस टाइम का फायदा उठा सकते थे। दूसरी तरफ जियो यूली में जियो यूली ने भी डेथ सिकल पकड़ रखा होता है और उसकी आंखों में फाइटिंग इंटेंट अपने पीक लेवल पर होती है, लेकिन वो अपनी मर्जी से एक्शन नहीं ले सकती थी, उसे अभी भी जॉन को प्रोटेक्ट करना था। दूसरी तरफ ये जो स्पिरिट किंग थे, इन्होंने जब एजोर पिल निकली होती है तो इनकी पावर बढ़ चुकी होती है और ये पहले से एकदम अलग होते हैं, जिसके बाद दोनों ही ग्रुपों के बीच फाइट स्टार्ट हो गई होती है। हालांकि क्वांटिटी के मामले में स्पिरिट किंग्स को फायदा था, चाहे कुछ भी हो, दो स्पिरिट किंग अभी भी होते हैं जो फ्री होते हैं, और ये हानमो और कुइजून थे, और ये कोई कोइंसिडेंस नहीं होता बल्कि उनकी स्ट्रेटजी का एक पार्ट था। साथ ही यहाँ पे इनके पास सीधा मैसेज था कि अगर ये जियो यान की बॉडी को हासिल नहीं कर सकते तो जियो यूरी और जियोन दोनों को मार दो। साथ ही इस टाइम पे जो ये nine eye of divine god के सीनियर होते हैं, ये थोड़ा थोड़ा नुकसान में दिखाई दे रहे होते हैं, किसी को भी नहीं पता था कि ये लोग अपनी लिमिट तक पहुंच गए हैं या ये लोग जो स्पिरिट किंग है ज्यादा पावरफुल हो गए हैं। लेकिन सिचुएशन ज्यादा आशावादी थी नहीं। इन स्पिरिट किंग की एजियो लाइट ने इनके अग्रेशन और अटैक पावर को इंक्रीज कर दिया था, जैसे कि ये एजियो लाइट के साथ अनबीटेबल हो। तभी जूलिंग जून तुरंत ही कहता है, डैम इट, यह एजियो लाइट वास्तव में हमारी स्पीड को सप्रेस कर सकती है, साथ ही इसकी खपत बहुत ज्यादा है और हम वापस से इसे रिकवर नहीं कर सकते। अगर ये ग्रेट वर्ल्ड होता तो मैं इन्हें अकेले ही मार देता, लेकिन ये सेनेक्सी है, यहाँ मैं कोई को वापस से रिकवर नहीं कर सकता क्योंकि मैं जिंदा पर्सन नहीं हूँ। जितना वो खर्च कर रहे होते उनकी एनर्जी उतनी ही कम हो रही होती है। तभी जूलिंग तुरंत कहता है, डेथ गॉड, क्या तुम सील को एक्टिवेट करना चाहोगे और उसे एक्शन लेने के लिए कहना चाहोगे? सत्य ऐसा लग रहा होता कि केवल ये दोनों ही ये बात सुन सकते थे। तभी डेथ गॉड कहता है, बिल्कुल नहीं, और उसने सीधा मना कर दिया होता है और हर कोई अपने दांत पीस लेता है। हालांकि nine eye of divine god में नौ लोग थे, लेकिन अब तक केवल छह ही लोग अपेयर हुए थे, यानी कि तीन लोगों का आना अभी भी बाकी था।
और जब डेथ गॉड इतना पावरफुल है तो आगे के लोग और पावरफुल होंगे। लेकिन वास्तव में उनके बगल में एक फिगर होती है जो एकदम उदास होती है, जैसे वो झिझक रहा हो। वो तुरंत ही कहता है क्या वो आदमी मर चुका है? मैं उसके और एक फ्लक्चुएशन को महसूस नहीं कर सकता। अगर मैं अब बच जाता हूँ तो ये टाइम बुरा नहीं होगा। जिसने अब तक एक्शन नहीं लिया था वो चिमी का चूजा होता है, जिसने जॉन को एजोर ग्लास बॉडी में तब्दील होते हुए देखा था। साथ ही उसने यह देखा था कि हर कोई जॉन को प्रोटेक्ट कर रहा है, यानी सिचुएशन एकदम साफ थी। और चिमी का चूजा जो अनगिनत सालों तक जिंदा रहा है वो भी एक होशियार पर्सन था। हालांकि ऐसा नहीं था कि वो यहाँ पे झिझक रहा था, लेकिन उसे पता था सामने का बंदा जियो यान है और इसने अनगिनत पावरफुल लोगों को देखा था और वो भी योहानस के बारे में जानता था। यहाँ तक कि उसने अपनी आंखों से एक या दो बार योहानस को देखा भी था, जो कि एक एक्सट्रीम पावरफुल पर्सन था, जिससे खिलवाड़ करना आसान काम नहीं था। अगर तुम अपना सिर नहीं झुकाओगे तो सिर को उड़ा दिया जाएगा। और जब चिमी के चूजे को पता चला था कि जॉन योहानस का रेनकार्नेशन है, तो वो याद करता है कि जॉन ने उसे कैसे एक छोटे से अंधेरे कमरे में कैद कर दिया था और उसके दिल में काफी डर होता है। साथ ही ऐसा लगता है कि वो जियो यान खुद को छिपा रहा है और जो पर्सन आसपास घूमता है वो सिर्फ एक क्लोन होगा। बेशक ये चिमी के तुक्के थे, उसका रियल थॉट नहीं था। जिसके बाद चिमी तुरंत ही कहता है हालांकि ये क्लोन काफी ज्यादा रेयर है, लेकिन ये बहुत पावरलेस है। लेकिन अगर ये चला गया तो फ्यूचर में, अगर मैं चला गया तो फ्यूचर में काफी प्रॉब्लम होगी, क्योंकि फ्यूचर में यह बंदा मुझसे नाराज हो जाएगा। इससे बचना काफी मुश्किल होगा, तो बेहतर है कि एक जुआ खेल लिया जाए और देखा जाए कि क्या मैं इस क्लोन की पावर का यूज करके फाइट कर सकता हूँ। आखिरकार ऐसे पर्सन से दुश्मनी रखने से बेहतर है कि इसके साथ दोस्ती की जाए। अगर वो वास्तव में बदकिस्मत है और मर जाता है तो इसे भूल जाएंगे, लेकिन अगर वो नहीं मरता तो कम से कम इसे एक एहसान के तौर पर जोड़ा जा सकता है। और ये सोचकर चीमे का चूजा हिचकिचाता नहीं है और भले ही वो कदम उठाए, वो जियो यूली के सामने आ जाता है। और भले ही हानमो और कुइजून यहाँ पे आए हों, लेकिन एट स्टार ओरिजिन गॉड की फिजिकल बॉडी का सामना आसानी से नहीं किया जा सकता था। दोनों ही स्टेबल हो गए होते हैं। हालांकि ये केवल एक पल के लिए होता है, क्योंकि उन दोनों को इस बात की ज्यादा परवाह थी नहीं कि चीमी का चूजा कौन है। चाहे उनके सामने कोई भी खड़ा हो, वो आज उसे मार देंगे, क्योंकि उन्हें योहानिस के रेनकार्नेशन को हर कीमत पे मारना है, उसे जिंदा नहीं रहने देना। तो चलो गाइस, इसी के साथ अब ये एपिसोड यहीं एंड करेंगे। नेक्स्ट एपिसोड में जॉन जाग जाएगा और इन सभी की लंका लगाकर भाग जाएगा। तो bye bye three family, good night, सो जाओ। देखेंगे नेक्स्ट एपिसोड में क्या होने वाला है। आई होप कि नेक्स्ट एपिसोड इससे शानदार होगा। टाटा।